सेट वन का सॉलूशन कर देता है ना देखो कुश्चन नमबर फर्स्ट में गिवेन है कुश्चन नमबर फर्स्ट में गिवेन है विच आफ दा फॉलॉविंग सेट इस एन इंपाटी सेट मतलब चार ओप्शन दिया है बोला इंपाटी सेट कौन सा होगा तो चलो इस में से एक ही अंसर सही होगा तो ओप्शन फर्स्ट जो है क्या लिखा है एक्स सच दैट एक्स बिलॉंग्स टू नैचुरल नमबर आप लोग नहीं बोलो कहें ध्यान से सुनो चलो सबसे पहले यह चेक करते हैं कि यह एंपाटी सेट है क्या या नहीं तो देखो यह एक्वेशन गिवेन है यहां से हम लोग एक्स का वेलू निकालेंगे तो 2x प्लस 5 इक्वल टू 6 देन 2x इक्वल टू 1 कैसे वन हुआ 5 इधर जाएगा 6 माइनस 5 इज 1 x इक्वल टू 1 बाइ 2 बोला x नैचुरल नमबर होना चाहिए x नैचुरल नमबर रहना चाहिए लेकिन यह जो 1 बाइ 2 है this does not belongs to natural number यह natural number से belong नहीं करता है इसलिए यहां पर x का value set में कुछ भी नहीं होगा मतलब a equal to क्या आगया 5 तो empty set यही वाला हुआ तो option इसका यही सही है बागी check करने का जौरत नहीं है question number 2 में क्या दिया है which of the following has only subset इन में से कौन सा केवल subset है which of the following has only subset जैसे यह देखो पहला option दूसरा option तिसरा option में आपका 5 है और D option में आपका 0 है बुला गया इसमें से कौन सा हमेशा subset होगा मतलब लिखाए क्या which of the following has only one subset which of the following has only one subset किसका एक ही subset होगा जैसे यह set है पहले समझे बात को यह set है तो यह set है अब बता सकतो 5 5 तुम लोग बोल रहें 5 क्यों होगा 5 कहीं subset 1 क्यों होगा बाकी का 1 क्यों नहीं होगा अगर मैं आपसे बोलूं कि जैसे set यह है इसमें 1,2 है इसका सारे subset लिखो क्या होगा सारे subset जैसे a1 5 हो गया a2 1 a3 2 और एक और सबसेट होगा 1 और 2 आनि कहने का मतलब क्या हुआ अगर किसी set में n elements है अगर किसी sets में n elements है तो इसमें total 2 पे पावर n subset होता है कितना subset होता है n subsets होता है तो आप यहां से check कर सकते हैं इसमें कितना element है one element है कि नहीं अरे इसका solution लो ऐसे भी निगाल सकते हैं n is number of elements अगर n number of elements है किसी set a में in set a तो total number of total number of subsets कितना होगा अब set a क्या होगा 2 raised to the power n यह भी question आपको पुछ सकता है इसके जगह पर इसी से related चीज़ है इसलिए question यह भी आप से पुछा जा सकता है तो आप देखो किसका एक सेट बनेगा है न एक सेट किसका बनेगा तो यहाँ पर एक एलिमेंट है इस सेट में तो टूपे पावर वन मतलब दो सबसेट आएगा इसका चेक कर लें सी का इसमें दो एलिमेंट्स है तो टूपे पावर टू एन का वैलू टू चार सबसेट बनेंगे यहाँ पर भी एक अलिमेंट है जीरू कितना सबसेट बनेगा बोन सबसेट अब यहवाला जो है इस इस थार एलिमेंट्स है ऑफ हो Maar तो empty set में 0 elements होता है मतलब एक भी element नहीं होता है मतलब n का value कितना हो गया 0 तो 2 raised to the power 0 कितना जाएगा 1 तो answer कौन सा set होगा B B option सही होगा ठीक है आप लोग सब लोग बाद में copy कर लेना बस समझते जाओ घर में solve करके लाएगा कल question number 3 में बोला है कि if the set A contains 5 elements then the number of elements in the power set of P A मैं बोला था question आजाएगा ठीक है इसी के just बात दिया है question number 3 सबसे पहले बात समझो आगर number of elements number of elements in set A is equal to N है then number of subsets of set A बरावर क्या होगा to raise to the power N अब बोला है क्या then the number of elements in power set A सबसे पहले बात है power set क्या होता है power set होता है power set क्या होता है power set of set A क्या होगा set which contains set which contains elements of elements of set which contains all subsets all subsets as element of as element all subsets of set A as element मतलब power set एक ऐसा set होता है जिसके अंदर जो element होगा वो कौन element होगा subsets होगा किसका set A का set A के अंदर जितना भी subset है set A के अंदर जितना भी subset है set A का जितना भी subset होगा उसी का set को क्या बोलते है power set power set किसको बोलते है power set किसको बोलते है set of all subsets of set A मतलब simple वासा में क्या लिख सकते हो set of all subsets of set A set of all subsets of set A तो बताओ अगर set A में N elements है तो उसका total subset कितना मनता है two-pay power N एर यही two-pay power N जो है this is the number of number of elements number of elements in P A P A मतलब power set of A तो number of elements कितना इसमें 5 तो क्या हो जाएगा answer number of elements in P यह बराबर हो जाएगा two-pay power 5 और two-pay power 5 कितना होता है कितना हो जाएगा 32 option number कौन सा सही होगा इसका C तिसरा को option C सही है तिसरा को option कौन सा सही है C number तो अभी तक set से ही चल रहा है चलो आगे चलें तुम लोग ध्यान में रखना यह चेंज कर सकता है data N के जगा भी 5 लिया है इसको चेंज कर देगा इसलिए समझना जरूरी है ठीक है question number 4 में बोला है 3 set given है आपर यह बहुत ही असान question है question number 4 में set A given है 2, 3 record हो रहा है या नहीं हो रहा है देख लो भाईया हो रहा है 3, 4, 5, 10, 12 और C हो गया 4, 5, 6, 12 14 आप से बोला इसका value क्या होगा A union B intersection A union C पहले A A union B लिखो देखो यहाँ पर A union B लिखते हैं ठीक है मतलब A और B के सारे elements को लिखो तो 2, 3, 4 यह भी आ गया यह भी आ गया 5 8 10, 12 A union B हुआ फिर intersection A union C A और C में दोनों को मिला 2, 3, 4, 5 2, 3, 4, 5 हुआ 6 8 10, 12 14 हो गया आप यहाँ देखो बीच में intersection है A union B यह वाला लिखा और A union C यह वाला लिखा Union में क्या होता है दोनों के elements को लिखा जाता है combine करके दूसरी बात क्या है एक element को दो बार नहीं लिखना है एक element को दो बार नहीं लिखना है अब intersection में क्या होगा इन दोनों का आपको intersection लेना है तो वही element आएगा जो दोनों में present है कौन सा element आएगा जो दोनों में present है कौन कौन present है 2, 3, 4, 5, 8, 10 और 12 एक कौन सा option में दिया है 2, 3, 4, 5, 8, 10, 12 बी option तो इसका answer कौन सा हो गया बी पार हटा दें एक घंट में खतम हो जाना चाहिए ना question number 5 भी इसी तरह है यह भी set से ही दिया अच्छी बात है यह universal set हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीक और A दिया है आपको 1, 2, 3, 4 B दिया है set 2, 4, 6, 8 दें पूछाए A union B का क्या चीज़? क्या बोलता है? compliment A union B का compliment क्या होगा है ना? तो सबसे पहले A union B निकाल लेते हैं A union B निकालो तो A union B क्या होगा? दोनों का union A, B set का union मतलब दोनों का elements को मिला देना है दोनों का elements लिखे जाएंगे तो 1, 2, 3, 4 अब बच गया इसमें क्या? 2, 4 आ चुका है? 6 और? 8 अब A union B का compliment क्या होगा? universal set minus A union B A union B का मतलब जो A union B में नहीं है जो A union B में नहीं है तो U minus A union B U minus A union B तो U में जो elements है मतलब U वाले ही element लिखना है universal set का ही element लिखना है लेकिन जो A union B में नहीं है तो बताओ 1 तो इसमें है यह union भी में 2 भी है 3 भी है 4 तक है न तो यह 5 एक आएगा 7 आएगा और 9 आएगा तो 5 7 9 answer कौन सो option सही है C option तो इसका answer हो गया तुमारा option number C अभी तक डस्टर ने मिला था नीचे से लिया देर उदर question number 6 A और B दो सेक्स है तो आप से पूछा है A union B compliment का compliment intersection A union B compliment बताओ इसका answer क्या होगा देखो दी मॉर्गन सलाव आधेतम लोग को यह union B का compliment A compliment intersection B compliment होता है यह intersection B का compliment A compliment अगर यह intersection है तो union हो जाता है और तिसरी बात क्या यह compliment का compliment यह आता है यह यह आता है यह निए यह compliment का compliment क्या आता है यह आ जाता है यह यह compliment का compliment क्या आ जाता है यह आ जाता है ठीक है आप देखो इसको solve करते हैं यह compliment होगा union intersection बनेगा B compliment था और एक आया और ठीक और यहां क्या है intersection फिर देखो एक compliment का compliment intersection बी compliment अब यह क्या बना? A compliment intersection B B compliment का compliment B intersection A compliment का compliment A intersection B compliment अब बता हो क्या है यह ये complement intersection भी क्या होगा देखें क्या एक Venn diagram बना लो तुम जल्दी solve हो जाएगा Venn diagram बना लेंगे तो हो सकता वहीं से solve हो जाएगा set ये हुआ और ये set भी हुआ ठीक है ये complement मतलब set A को छोड़ करके पूरा area set A को छोड़ दो पूरा area इधर वाला और B का intersection मतलब B के साथ intersection मतलब cable कौन सा जानते हो ये वाला हुआ इसी तरह से ये intersection B dash मतलब B dash का मतलब B को छोड़ करके तो पूरा area आ जाएगा जो वाइट वाला दिख रहा है और ये B हुआ अगर केवल ये को छोड़ दें तो ये वाला portion ये वाला पूरा ये वाला portion है ना ये सब ये सभी portion ये को छोड़ दिया ये को देखो छोड़ दियें ये A complement हो गया अब इसका B के साथ intersection लेना है तो B के साथ intersection लेंगे तो B part वाला ही लेंगे जिसमें A complement आ रहा हो तो यही वाला छेतर होगा ना एकदम similar type का B complement मतलब B area को छोड़ दो इधर पुरा और A के साथ intersection तो कौन सा आएगा ये वाला तो सोचो ये और ये मिलिया आपको अब इन दोनों का intersection लेना है मतलब common part तो बता इन दोनों में common part कुछ है क्या तो बत्ता इन दोनों का intersection मतलब common part ये common part कहाँ दिखाई दे रहा है इसमें और इसमें कहा common तो answer क्या होगा इसका 5 Option में हम weं कहीं क्या अरे नल सेट लिखा है न जी 6 में जो नल सेट लिखा है ओप्शन ये में वह ही अंसर होगा यहां से भी solve कर सकते थे मतलब डायरेट वेंड डायग्राम से यहां से भी डायरेट देख लो सेट ये हुआ और ये सेट भी हुआ आपका ये उनियन बी कॉंप्लिमेंट बी कॉंप्लिमेंट लेना है देखो बी का कॉंप्लिमेंट ठेक है मतलब बी को छोड़ करके ये पूरा एरिया अच्छा उनियन ये के साथ है तो अब उनियन भी ये के साथ उनियन है ना ये के साथ क्या है उनियन मतलब इतना च्छोड करके फिर एक ले लेना है तो एको पुरा ले लिया लो फिर ये एंपक्लिमेंट उनियन भी मतलब ए एक पूम्पलिमेंट एको च्छोड दिया और भी के साथ उनियन तो पूरा फिर ये आ जाएगा यहां गडबड हो जा रहा है यहां गडबड हो जा रहा है ठीक है यहीं से कर लो कोई बात में अंसर क्या आ गया नल सेट सेवेन नमबर इसको अटादू देखो पहली बात यहां से यहां से फिर से समय लो ए उनियन भी कोंप्लिमेंट था कॉंप्लिमेंट डी मॉर्गन सलाव से क्या जानते हैं अगर पूरे पर गॉंप्लिमेंट है अलग-अलग पर जाएगा तो यह उनियन किसमा बदल जाएगा एंटरसेक्शन में यहां भी क्या हुआ इंटरसेक्शन में चेंज हो गया यह ए कॉंपलिमेंट का Kompli PMी आया और यह भी कॉंपलिमेंट डी Kita कॉंपलिमेंट का Kompli थोड़ दिया पूरा एरिया उसका इंटरसेक्शन ये के साथ लिया ये के साथ इंटरसेक्शन तो ये पाट आया फिर इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या आ गया कोमन कुछ खाई ने रहा इसमें तो खाया गया नल सेट तो यह तमारा अच्छा कुश्चन था कुश्चन नम्मर सैवन यह भी आसान है सब सेट से देदी है जी यह एक्वल टू दिया वन टू थ्री बी इक्वल टू सेट दिया थ्री एट और सी और देन पुछा है आप से क्या यह उनियन बी काटिजन प्रोड़क्ट ओफ यह इंटरसेक्शन बी तो सबसे पहले आप यह उनियन बी निकालोगे फिर यह इंटरसेक्शन बी निकालोगे क्या हैगा केवल थ्री होगा ना दोनों में सामिल है फिर आप से पूछा है यह उनियन बी लिखा है पहले ना अच्छा यह लिखा ही तो है यह उनियन बी in multiplied by मतलब Cartagen product इसके साथ A intersection B मतलब पहले ए उनियन बी का element रखेंगे इसका pair इसके element के साथ होगा तो क्या होगा 1 का pair 3 के साथ 2 का pair 3 के साथ 3 का pair 3 के साथ और 8 का pair किसके साथ 3 के साथ अगर और भी element रहता इसमें तो फिर ये सारे element का pair यहां बनता तो ये option किसमें है 1, 3, 2, 3 3, 3, 8, 3 कौन सा option है इसका सही B option सही है question number 8 में given है relation से question A equal to दिया है X, Y, Z B equal to given है A, B, C, D which of the following is not your relation from A to B बोला है कौन सा relation नहीं होगा A से B में तो जैसे first option में लिखा है X, A और X, C X, A और X, C बिलकुल हो सकता है relation मतलब समझ रहाना है A to B में पूप जाएगा क्या है फांस जा रहा है इसको कितना दूर तक आ रहे है यहां तक आ रहे है क्या गिर जाएगा अब ठीक है ना अब ठीक है ना इसको मैं समझा रहा था यह relation पूछा है ना देखो A से B relation पूछा है तो यह set यह हुआ यह set भी हुआ relation पूछा है A से B यह में element X Y Z B में दिया A B C D ठीक है चलो पहला चेक कर लो X A X का A के साथ ठीक है कोई दिक्कत नहीं है X का C के साथ ऐसा हो सकता है relation में तो पहला option तो नहीं होगा बुलाए कौन सा relation नहीं है यह वाला relation है यह relation है ठीक है B पार्ट में दिया है X Y, C और Y, D यह भी है Y का C के साथ Y का D के साथ हो सकता है कोई दिक्कत नहीं next option है C Z का A के साथ और Z का D के साथ यह भी हो सकता है Z का A के साथ, Z के D के साथ यह भी relation है last बच गया कौन सा यह देखो अपने आप चमक रहा है इसमे अपने आप चमक रहा है कि यह relation नहीं है, क्यों नहीं है देखो last में A और D लिख दिया क्या लिख दिया और ये और ड एक ही सेट में है तो रिलेशन कहा हुआ ये वाला option तो हमारा ये सही रा जाए केवल रिलेशन के definition से question tał केवल रिलेशन के definition से question है तो अभी तक question number eight तक relation साथ रिलेशन आठ कोश्चन तो साध तो केवल सैट से था एइठ नुममर कोश्चन रिलेशन चेप्टर का नायंति नंमर कोश्चन फंचन का बोलो जी इसका रेंज अधर है क्या मोड एक्स का रेंज मोड एक्स का रेंज का होता है मोड हमेशा वैलू पॉजिटिव देता है ग्रेटर दन इक्वल टू जिरो तो रेंज क्या हो गया जीरो पे close bracket और infinity कों सा ओप्षन सही है यह या सी है ना इसमें लोग गलती कर सकता है यह लगा सकता है टीक तो option C सही है इसका 0 से infinity question number 10 भी function से है the domain of the function this function का domain पूछा है this is the question from ncrt 9-x square बताओ तुम लोग को तीन बिमारी बताया था बहुत बात कर रहा है सचीन खड़ा हो जा तुम बताओ इसको domain तो खड़ा हो जाओ आँ आकल नाम का चीज तो है ने तुमको खड़ा हो जा बताओ वो डिलीट हो जाए वीडियो से टेंसल मतलो बताओ इसका domain कैसे निगा लेगा बोलो तुम लोगे smart बनते रहता है ने 10 में जादा number ले आता है सुचता हम बहुत intelligent है और जैसे 12 का board होता है ने एक जाम में अपने आप उपात पता चल जाता है सब को element में आने के बाद अभी तक अगर host में नहीं आया तो अब आ जाओ बढ़ियां से हां रिकॉर्ड होने तो वो डिलीट हो जाएगा बताओ इसका domain कैसे निकालेगा कौन बताएगा बोलो बैटो तुम बताओ जी greater than 0 equal to लाइएगा नहीं लाइए greater than 0 बैट जाओ 9 minus x square greater than 0 तो अब इसको इसका domain निकालना है इसको क्या करें ऐसे लिख लेते हैं x square minus 9 अब minus से दोनों सेट multiply किया है तो sign क्या होगा change हो जाएगा change होगा कि नहीं होगा inequality में फिर x square ये 9 को लिख सकते 3 square फिर क्या लिखेंगे x plus 3 और x minus x plus 3 into x minus 3 less than 0 अब क्या बताया था x का value यहां से minus 3 और plus 3 बोला था एक line खिचो minus infinity से ये minus 3 और ये फिर क्या बोला था lights right side से plus minus plus sign देखो यहां कौन सा है less than 0 का negative portion मतलब यहां से ले करके अब bracket का भी ध्यान रखना है answer होगा x belongs to minus 3 से plus 3 open bracket लगाया है क्योंकि यहां equal to का sign नहीं है अगर equal to का sign रहता तो यहां close bracket लगता कौन सा option सही नजर आ रहा है अच्छा इसको ऐसे भी लिख सकते ना x का value कहां से कहां minus 3 से देखो plus 3 तक minus 3 से plus 3 equal to का sign नहीं लगा है इसलिए यहां equal to का sign नहीं लगेगा तो option यह में देखो option यह भी उसी तरह है लेकिन इसमें equal का sign लगा दिया है तो बहुत बच्चा इसको गलती कर सकता है option कौन सा होगा सही बी option सही होगा जाधतर भी option सही हो रहा है कि अटा दूए अब तो function से दो question आता है ठीक है द्यान में रखनार सैट से कितना आठ revision करने का जौरत है relation से एक और आपका function से अभी तक दो दिया है कि चलो है हाँ यह पता चला है कि ट्रिम्नोमेट्री का question आप लोगों ने किया था बोलो कि सर्कुलर मेजर ओफ एंगल 75 डिगरी का मतलब रेडियन में सर्कुलर मेजर मतलब कौन सा रेडियन में 75 डिगरी को रेडियन में बदलना है तो 75 गुने पाई बटे कितना बार में कटेगा और 5 से कटेगा 15 पच्चे 75 और ये कितना 5 तिया 15 कितना बच गया 3 36 और कटेगा 5 तिया 15 बारतिया 5 पाई बाई कितना कौन सा उप्शन सही है लो ये भी बी नमबर कौन नमबर बोला एक इसका 10 ठीटा दिया है कितना दिया है और पुछा है साइन ठीटा क्या होगा भाई ये टेंथ क्लास का कुश्चन नहीं है यहां दिया है नेगेटीव 10 का वैल्यू दिया नेगेटीव 10 नेगेटीव ही कहां कहां होता है एक इसमें है और एक इसमें मतलब साइन का भी दो वैल्यू होगा मतलब ये इंगल ठीटा जो है किसमें लाई कर रहा है second quadrant और fourth quadrant में और sine जो होता है second में plus होता है fourth में तो इसका दो answer हो 가 corrections और एक minus वाला तो भाईय ये देखो 10 ठीटा बराबर given है तुम्हें minus 4 बटे 3 मतलब कितना P by B P का value बोले तो 4 B का value बोले तो 3 और H जो निकालो गो यो 5 आएगा क्या कितना आएगा यह formula लगाओगे 5 आजाएगा अब 5 आजाएगा तो sin theta बराबर क्या होता है P by H P का value बोले तो 4 और इसका 5 तो answer होगा sin theta का क्योंकि as theta lies in second and fourth quadrant hence sin theta बराबर होगा plus 4 बटे 5 और minus 4 बटे 5 क्या ऐसा option दिया है क्या तो minus 4 बटे 5 और plus 4 बटे 5 ए भी option कौन सा है B वाला तो 12 का भी answer B अब ऐसा नहीं कि exam में तो लो बीबी मार के आना जो नहीं आता है कोई जरूरी नहीं है चलो यह भी हो गया आपका question number 13 low बोला A, B, C, D be the angle of your cyclic quadrilateral cyclic quadrilateral मतला समझ रहा है circle के अंदर का quadrilateral यह वाला यहीं होता ना A, B, C, D take in order taken in order taken in order मतला इस टाइप का है ना अब इसका मतलब cyclic quadrilateral का मतलब क्या हुआ जो आमने सामने जो एंगल है इसका सम होता है 180 degree और B plus D कितना 180 degree ठीक है अराम से देखो अब जो given है cos A plus cos B इसका अंसर पूछा है cos C plus cos D एक काम करो A और C में से एक को change कर देंगा यहां पर और B और D में से एक को change कर देंगा ना तो cos A को रहने देते हैं cos B को भी रहने देता हूं cos C को C के जगा क्या लिख सकता है 180 minus A C के जगा 180 minus A और D के जगा 180 minus B बो लो cos 180 minus ठीक्ता क्या होता है minus cos ठीक्ता भाई यह cos pi minus ठीक्ता होता है second quadrant में यह तो minus cos ठीक्ता होता है cos pi minus ठीक्ता cos pi मतलब 180 degree minus ठीक्ता minus cos ठीक्ता ठेक क्या answer क्या आ गया कौन सा option सही है यह option सही है ठीक है चले आगे अभी भी गप कर रहा है कोई क्या आज और कल में दो सेट दिया है दोनों सेट खतम कर लेंगे उसके बाद चैप्टर वाई चैप्टर रेवीजन करा दूंगा सेख तू पाई वाई थ्री इसका वेलू पुछा है बहुत ही असान क्वेश्चन क्या करोगे यह कैसे तोड़ोगे इसको क्या लिख सकते हो फाई माइनस पाई पाई 3 वेरिगूट आगे बोलो को सेख पाई माईनस पाई और यह सिकंड क्याइट में है तो पाई जब भी बोला था जीनि नी होता है दोनों एंगल सेकेंड क्वाइटरेंट में है और मैं बोला था कि एन पाई पलस माइनस छिट आ रहे एन पाई मतलब वन पाई टू पाई थ्री पाई कुछ भी रहे सेख सेक में रहता है मतलब जो भी ट्रिबनामेटर फंसन हो वह चेंज नहीं होता है केवल उसका साइन पलस तो यह होगा माइनस सेख पाई भाई थ्री और यह पोजिटीव आएगा तो पलस उसक पाई भाई सिक्स पाई भाई थ्री बोले तो 60 डिगरी कितना होता है कॉस 60 डिगरी वन बाई चुछ होता है यहां सेख 60 है तू हो चाहेगा तो इसका अणसर माइनस 2 हो गया अब यह 5 by 6 है 30 degree sign 30 degree कितना होता है 1 by 2 तो क्यों से 30 degree 2 उल्टा हो जाएगा answer कितना आया 0 कल भी आया था क्या कितना option सही होगा कौन सा डी number option सही होगा हो गया हटा दू इसको जिसको copy करना है YouTube पे चले जाना और सारा copy कर लेना question number 15 cos x बराबर given है minus 4 by 5 फिर दस्वी क्लास का question आ गया बोला x belongs to pi by 2 से pi बोला x belongs to pi by 2 से pi बतलब कौन सा quadrant second quadrant में एंगल लाई कर रहा है बोला है cos x by 2 बताओ लो आप multiple angle formula जानना पड़ेगा cos x by 2 पुछा है पुछा है नहीं पुछा है बोलो तो तुम लोग को मालूम है कि cos 2 theta बराबर होता है 2 cos square theta minus 1 हाँ बही है तो cos अगर मैं केवल यहाँ 2 theta के जगा x लिखू हूँ तो यहाँ लिखा जाएगा x by 2 minus 1 होगा क्या तो यहाँ से देखो 1 plus cos x 2 cos square x by 2 तो cos square x by 2 जो होगा 1 plus cos x यह multiply में 2 जाएगा divide में और यह square हटा दिया तो plus minus आएगा root अंडर प्लस माइनस आएगा root अंडर 1 plus cos x by 2 अब यहाँ कौन सा लेना है प्लस वाला लेना है माइनस वाला यह बताएगा कैसे बताएगा देखो x belong कर रहा है pi by 2 से लेकर के कहां तक आपको यहाँ दिखाएदे रहा है x by 2 पुछा है तो 2 से अगर इसको divide कर दें लोग 2 से divide किया यह हो गया pi by 2 और यह कितना हो गया pi by 4 मतलब यह एक्स जो एंगल है second quadrant में था तो x by 2 जो एंगल है 45 डिगरी से 90 डिगरी के बीच में है मतलब कौन सा quadrant first quadrant में x by 2 है first quadrant में x by 2 as x by 2 is in first quadrant इसलिए केवल कौन सा होगा first quadrant में क्या होता है सभी लोग positive तो इसलिए केवल प्लस वाला होगा मतलब 1 प्लस कौस x by 2 होगा क्या आपको कौस x का value दिया है minus 4 by 5 तो कौस x के जगा minus 4 by 5 और बटे कितना बोलो 5 में से 4 गया 1 बटे 5 तो root के अंदर 1 बटे 5 बटे 2 और यह 2 है मतलब 2 बटे 1 है ऊपर जाएगा 1 बटे 10 हो जाएगा root अंदर में आनि इसका अंसर इस तरह से भी हो सकता है 1 by root अंदर 10 कौस आप्शन सही है c तो यह भी अच्छा कुशन था multiple angles से related quadrant से related कल इसी तरह बनाया था क्या शालो वैसे आप लोग को मैं बोला हूँ कि भाईया direct आद रखा करो क्या चीज़ बोलो अंसर का धालो cos square x by 2 होता है 1 plus cos x by 2 sin square x by 2 होता है 1 minus cos x by सबसे important formula यही है बहुत important है यह उस time भी बोला था जब पढ़ा रहे थे और आज भी बोल रहे है अब देखो आपका simple state में भी दिया है दोनों एक ही जैसा है cos वाला रहा तो plus और sin वाला रहा तो minus question number 16 question number 16 2 sin 15 degree into cos 75 degree 2 sin 15 degree cos 70 2 sin A cos B का formula लगा लो चलो क्या होता है 2 sin A cos B sin A plus B sin A plus B plus sin A minus यह होता है क्या confirm sin A plus B into sin A minus 75 और 15 कितना होगा नबे और 75 में से पंद्र हो गया माइनस 60 हो अगें 15 में 75 गया sin के अंदर माइनस है तो वो बाहर कर देता है साइन ऑफ माइनस ठीटा क्या होता है माइनस साइन ठीटा 90 degree का value 1 यह minus बहार हुआ तो minus 60 degree तो 1 minus 1 by कितना इसका value कितना sign 60 का root 3 by 2 सी हम लोगे 2 यह option दिया है क्या D number तो इसका answer कौन सा हो गया D असान question यह question number 17 लोट्रीगों से भी बहुत है हटा दू इसको question number 17 question number 17 में क्या A plus B बराबर 45 degree बोचा है क्या quote A minus 1 quote B minus 1 काँ जा रहे जी बुखार लग गया अभी बुखार लगे कैसे होगा quote A minus 1 into quote B minus 1 कैसे बनाए इसको quote A plus B का formula लगा दें क्या जैसे A plus B बराबर 45 degree तो quote दोनों तरह चिपका दिया क्या यही करें quote 45 का value कितना होता है यह 1 होता है quote A plus B क्या होता है quote A into quote B but A quote A plus आगे cross multiply quote A into quote B minus 1 बराबर quote A plus quote B हुआ क्या? अब आगे क्या करें? फेक्टराइज करना पढ़ें एक साइड करतें दोनों को quote A into quote B minus quote A minus quote B और minus 1 ठीक लिखा? यहां से common क्या आ रहा है? quote A कुछ गड़बड किया क्या? कुछ भी कर लो कोई दिक्कत नहीं है कौन सा common ले? quote A तो यहां क्या बच गया? quote B minus 1 नहीं हो रहा है फेक्टराइज गड़बड हो गया one जोड़ना पड़ेगा दोनों सेड जैसे यहां common ले रहे हो तो यहां minus आ रहा है न? तो क्या कर दें जानते हो? चलो एक इस्टिप बढ़ाता हूँ quote A, quote B minus quote A, minus quote B मैं इधर plus 1 कर दिया ठीक है? अपने से जोड दिया और इधर भी अपने से जोड दिया zero plus one यहां से यहां तक फेक्टराइज हो जाएगा तो यहां से quote A, common आ रहा है ठीक यहां बच गया quote B minus one यहां common लिया कितना? one यहां हो गया quote B और जब minus common लेते हैं तो plus क्या हो जाता है? minus और यह minus one इधर बच गया इधर बराबर one अब इन दोनों से देखो quote B minus one common आ रहा है यहां quote A और minus one यह minus उधर धकेल दो plus one तो answer कितना हो जाएगा? कौन सा option सही है? D option कल कैसे solve किया था? हाँ? ऐसे ही किया था चलो हटा दें इसको 18 number तो यह भी एक बढ़िया question है लगा लो 17 number बढ़िया question है यह सब को solve करके जाना तुम पता है चला अगर सेंपल सेट से डारेट छापा अब रटने वाले लोग तो बहुत है इसलिए तुम्हें बोला यह सेंपल पेपर से question देता है इसलिए जैकबोड का ज्यादा पास होता है पास होता है ज्यादा नमर ज्यादा नहीं लाता है नमर लाने के लिए पढ़ना पड़ेगा बहुत कुछ लोग कहीं नमर आता है अच्छा क्या comment आरा है इससे बोलो 4 sign ये इंटू क्स ये कि देखो यहां sign एक ही है यहां sign तीन है तो एक ही comment आएगा क्स यहां 3 है लेकिन क्स यहां एक ही है बोलो यहां क्या बच गया माइनास ओफ तुम लोग बताओ अगर मैं इसको ऐसे लिख दू दो गुने दो साइन ये कॉस ये कोई दिक्कत है फोर को तोड़ दिया टू इन्टू टू टू साइन ये इन्टू कॉस ये और इधर क्या है सुमित आयाया चारव ये परविस बताा महरेंगे अभी बताओ सुमित आयायाए और नहीं आया हमीत बताऊज़ सुमित आयाया चारव ये मोणमाइन भी सार तो बोले सारे ट्रिकूनामेत्रिकर सॉल्व करें मनातलब तुम लोग यार काल भर्सौ स्वल्व किया घर में जाके बिल्कुल भी नहीं पड़ता है क्या होता है बताओ जी कॉस्ट इस पर यह माइनस साइनस करें पपू बताओ क्या होता मैस कॉस्ट यह होता है धाइन आदमी हो तुम लोग यार मतलब कल परसुन सारा कॉस्ट इसका सॉल्व कराएगे है ट्रिनोमेट्री का चलो इधर देखो टू इन टू टू साइन यह कॉस्ट यह कितना होता है बताओ जी क्या ना मैं तुमारा कि टू साइन यह कॉस्ट यह क्या होता है ला मालू है कि शाइन टू यह कॉई बात नहीं तुम लोग नहीं पढ़ेगा तो यह अपलोड होगा कोई दूसरा तो पढ़ेगा two sine two a cross two a फिर two sine a cross two a आ गया तो sine angle फिर से double हो जाएगा two into two a और यह बन जाएगा sine four a option number d option number d सही है इसका यह question नहीं पुछेगा वो तुम्हें पता चल रहा है कौन-Kन सा formula से पूछेगा set देने का मतलब यही होता है कि इस formula से question पूछा जा सकता है अगर direct set से नहीं आया तो find the principal solution आप तुम लोग trigonometric equation पढ़ा था दो type का solution पढ़ा था general solution और principal solution का answer दो होता है कौन सा quadrant में है उसके according चल रहा है बंद हो गया चल रहा है न रोट 3 sec x equal to minus 2 sec x equal to minus 2 by root 3 और इसको अगर cost में बदल दें तो पलट जाएगा क्या मैंने क्या बोला था माइनस को छोड़ो माइनस का मतलब कॉस जो है कौन सा quadrant में सकेंड में और थर्ड में आप यहां से निकाल लो positive angle कितना होता है जैसे मालो इसको माल लिया कॉस अलफा बरावर रूट 3 और तो अलफा बरावर कितना हो जाए कितना डिग्री का वैल्यू होता है सब्सक्राव होता है कि आप सब्सक्राव जाएक चर्णी कवाइनस की शेगे ंडिग्री में सब्सक्राव पाइब्स सब्सक्रावर 9 जाएक पाई माइनस और 7 5 6 क्या ऐसी बताया था option number कौन सा सही इसमें एक ही answer दिया है न तो इसी option match कर रहा है तो option number C भाईया दोनों दे सकता है और करके question number 20 general solution पूछा है इसमें कौन सा solution पूछा है अच्छा time हो गया 20 question कर डिसकस करेंगे ठीक है मतलब 20 तक आज कर दे रहे हैं 20 तक कल physics class भी होना है न इसका general solution निकालना है cos 4x equal to cos 2x और cos 4x इसको इधर ले आएंगे क्या cos C minus cos D लगा देगा क्या कितना number पे आता है साथा number पे क्या होगा minus 2 sign C plus D by 2 और sign C minus D by 2 है ना क्या होगा वही है minus 2 sign 3x और into sign x बराबर sign 3x बराबर 0 और sign x बराबर जब sign 0 होता है तो angle होता है n pi n pi है ना x बराबर क्या होगा n pi भए और यहां x बराबर n pi जानते हूँ यह वाला answer इसी के अंदर आ जाएगा कैसे जब भी n 3 का multiple होगा तो 3 से कटेगा ना और integer दे देगा तो side option में दोनो answer नहीं दिया है न दिया है अच्छा दोनों लिखा है देखो b और c दोनो b में दिया n pi rc में दिया n pi भाई 3 अगर एक ही option रहता तो ज़्यादा सही कौन सा होता यह वाला क्योंकि integer इसमें अपने आप आजाता न n का value जैसे 3 आजाता 6 आजाता कितना आजाता 18 आजाता इस तरह से तो n pi अपने आप आजाता ठीक है तो अगर मालो combine answer इसका देना है तो answer कौन सा होगा n pi भाई 3 तो यहाँ पर हो गया 20 number का option d ठीक है चलो आप 20 question कल करेंगे इसका